नमस्कार दोस्तो मैं हूँ अर्विंदर और आप देख रहे हैं A.A.S. Academy दोस्तो आज का वीडियो हमारे उन सभी भाई बेनों के लिए बहुत ही महत्पूर्ण है जो मद्विदेश सिक्षक भरती वर्गतीन की तैयारी कर रहे हैं इसके बारे में मैं आपको बता दू कि बहुत सारे स्टुडेंट्स के मन में सवाल हैं और लोगों ने ऐसी भ्रांतियां भी फैला दी हैं YouTube के मद्यम से WhatsApp, Facebook, Social Media के मद्यम से कि जो बर्गतीन की भरती है वो आपकी 10th और 12th वेस के आधार पर की जाएगी तो मैं आपको इसी बारे में बता रहा हूँ कि आप लोग सबसे पहले तो एक बात को ध्यान रखें कि 10th और 12th की जो भरतियां है वो उस जगए पर होती है जहां पर सिर्फ और सिर्फ उनके लिए 10th और 12th मांगी जाती है क्योंकि आपको पता होगा कि जब बर्गतीन की भरती होगी तो उसके साथ आप D.A.D. मांगते हैं और D.A.D. उसके साथ कंपनसरी होता है या B.A.D. कंपनसरी होता है जब किसी भी जॉब के लिए एक मांगी जाती है तो उसको 10th और 12th के बेश पर हम काउंट नहीं कर सकते हैं इस बात का याद रखेगा तो बर्गतीन में आपका D.A.D. मांगा जा रहा है और MP पुलिस की बात करें तो MP पुलिस की जो भरती है 10th 12th के बेश पर नहीं होगी इसलिए नहीं होगी क्योंकि इसके फॉर्म पहले निकल चुके इसके फॉर्म बर्गतीन आपकी कभी नहीं होगी क्योंकि इस पर B.A.D. Special Education के रूप मांगा गया है जैसे कि आपको 10.0 में जाना है या आपको किसी टाइपिंग उसमें जाना है तो आपको साथ में CPCT मांगा जाएगा यदि 10th 12th के बेश पर भी भरती हो रही तो साथ में CPCT मांगा जाएगा यदि आपके पास CPCT है तभी उसकी merit list बनेगी आपकी तो याद रखीगा कि आपको बिलकुल परेशान नहीं होना है आपको अपनी तयारी में लगे रहना है औ आप लोग निश्चिंट होकर अपनी तयारी करें ये भरती कभी भी 10th 12th के बेश पर नहीं होगी याद रखीगा सरकार जो 10th 12th के बेश पर भरती जो भी करने जा रही है एक तो कहूं मैं कि बिलकुल गलत है आप सब लोग और मैं हम सब मिलकर इसका ब्रोध कर रहे हैं और करते रहेंगे क्योंकि इस प्रकार के काम अब नहीं होते हैं जब जनसंग क्या कमती तब होता था अब क्या है इसमें मैं आपको पहले भी बोल चुका कि दिट 10th 12th के बेश पर कोई भी भरती होगी तो इसमें जो सकता में बैठे लोग हैं उनके ही भाई बहें चाचा बती कीजे भूप भप यह सब लगे जाएंगे क्योंकि इनको पता है कि अब समय खराब आच चुका है नोक्रियां मिल नहीं रही है तो यह लोग अब इस प्रकार के हतकंडे अपना रहे हैं लेकिन इस प्रकार के जो नियम लागू कर रहे हैं वो बिलकुल गलत है इसमें योग को उमीदबारों को सायद मौकान ना मिले क्योंकि जरूरी नहीं है कि जिस ब्यक्ति की परसेंटेज कम है वो योग नहीं है और जरूरी नहीं है कि जिस ब्यक्ति की परसेंटेज जादा है वो योग है क्योंकि हम परसेंटेज से उसकी योगता को नहीं माप सकते हैं क्योंक स्टितियां है लोग स्कूलों में जाकर कॉपी पेपर ले ले लेते हैं और लिख देते हैं तो इस परकार से उनकी युकता को नहीं आका जा सकता है मैं तो बिलकुल इसका ब्रोध करता हूं और आप सभी से नवेदन करता हूं आप सब लोग समझे इस बात को के बहुत बड़ा सडयंत है सरकार का यह अपने कामों में बिफल हो रही है अपने कामों में नाकामी इनकी के काम करना नहीं चाहते हैं क्या नहीं करना चाहते हैं लोगों को और जंता को सिर्फ गुमराहे करना चाहते हैं और कुछ भी नहीं है और आप चाहते हैं तो हमारे AS Academy के दौरा आप सभी को मत्वदे सिक्षक बर्ती बर्तीन के लिए बहुती बहतरी पूरा NCID-based material प्रोवाइट कराये जा रहा है यह पूरा material आपको मिलेगा दो से तीन दर में नोटस आपके घर पे Speed Post के माध्यम से पहुंचते हैं दोस्तों आपको इसमें बालविकास मिलेगा, गड़ित मिलेगा, हिंदी मिलेगा, पर्यावरण मिलेगा, इंगलिस चाहिए तो इंगलिस मिलेगा, संस्कृत चाहिए तो इस संस्कृत मिलेगा यह सबी बिसाइज जो आपके हैं, मैं बता दू, ANCID-based हैं, यह पूरा मटेरियल आपके घर पे दो से तीन दर में पहुंच जाता है, आप चाहेंगे तो इस मटेरियल को भुकिंग कराने के लिए दिये गए नमबर 911-755-039 पर कॉल करके, मेसेज करके भुकिंग करा सकते ह और दो से तीन दिन में नोट से आपके घर पे, स्पीट पोश्ट के माद्यम से पहुंच जाएंगे, तो दोस्तों याद रखीगा, हम लोग इस प्रकार से नोट से आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, पुरा यह सकेडमी परिवार आपके साथ है, इस प्रकार से पैक करते ह और आपके घर पे, हम लोग स्पीट पोश्ट के माद्यम से भेजते हैं, ठीके, तो याद रखीगा, बिल्कुल तैयारी में लग जाओ, अभी भी बक्ते कुछ बिगड़ा नहीं केकी कहते हैं, कि दिन भर का भूला साम के सही रास्ते पर आजाएं, उसे भूला नहीं कहते हैं, तो अभी भी टाइम है, आप इस उल्जन से दूर हो जाओ, कि बर्ग तीन की जो परिक्षाएं हैं, बो नहीं होगी, और दस भी बारे भी के बेस पर इसकी भरती होगी, यह साब कुछ भी नहीं है, ठीके, तो याद रखीगा, आप लोग तैयारी करते रहें, कोई मन म सवाल है, तो मुझे बताईएगा, टेस्ट सीरी लगाना चाहते हैं, तो एप की लिंक में वीडियो में दे देता हूँ, दूसरी बात, साड़े आठ बजे डेली एस अकेडमी पर हमारी मैट्स की क्लास से स्टार्ट हो गई है, इस नोट्स की खासियत भी बता दू, इसमें नमस्कार, अपना बहुत ख्यार रखेगा, अच्छे सरेगा, गौण बेलाशी ओभ्रांतियों से दूर रहें, चैनल को सब्स्राइब नहीं किया, तो चैनल को सब्स्राइब कर लीजेगा, बेल आपको उनके साइन पर किलिक कर लें, जैसे आने वाले सारे लेटिस्ट आपको मिलते रहेंगे, नमस्कार